लीनर मोमेंटम का सेकंड लिक्षर हम लोग डिसकस करेंगे लीनर मोमेंटम कंजर्वेशन पर हम लोग क्वेशन कर रहे थे लास्टन पर हमने एक क्वेशन किया था मिरी आवाज आरी कोई एक बच्चा कंफर्म करें है टिसकस किया था उसी से स्टाट करते हैं एक प्रॉब्लम हम लोगों ने लिया था लास्टन पर एक प्लांक रखा था जो की smooth floor पे रखा था बिटा उस पे एक आदमी हम लोगों को खड़ा था है small M mask plank capital M mask का है and सब कुछ rest पे था भी ये भी और man भी फिर दिया था if man moves by a displacement sir दो लोग थे दो थे मैं नी को था yes sir एक लफ नहीं अच्छा दो सवाल कर डाले थे का इस पे हम नहीं yes sir second question था हूँ cool बात थे तो एक बच्चे को concept दुबारा समझना है तो मैं एक question करा देता हूँ तो इस पे हम लोगों ने भाई तुम लोग को इतना समझाया लेकिन लोग लेट फिर आते हैं चली कोई बात ने इस प्राब्लम में हम लोगों ने यह डिसकस किया था कि अगर हमारा system बिटा मैन प्लस प्लैंक है मैन और प्लैंक को मिला कर अगर system माना गया है विटा तो you will find कि there is no external force in horizontal direction horizontal direction में कोई external force नहीं है किसका आई है किस देश प्लैंक का डिस्प्लैस्मेंट ग्राउंड के रिस्पेक्ट में बताना है तो आई है और ग्राउंटल है और ग्राउंटल कोई external force नहीं लग रहा है रव सर्फेस है नहीं बिटा तो कोई friction लगनी रहा है इन दोनों मैन और प्लैंक के बीच के जो भी friction और नॉर्मल होंगे वो internal forces हो जाएंगे सभी बॉडी के वेट और ग्राउंट से मिलने वाले reaction वर्टिकल होंगे तो दिर इस नो होरिजॉंटल एक्स्टरनल फोर्स तो वी कंसर्व अब लीनियर मोमेंटम होता है टोटल मास इंटू वह आए जब भी लीनियर मोमेंटम कंजर्व रहने का मतलब होता है तो जो वेलोसिटी अवे सेंटर आव मास है वह कंस्टेंट है उसे जी रो ना समझेगा या कंस्टेंट अगर पहले से जीरो हो तो बादमीजीरो होगी है ना कि इस फोटो में क्या है इस प्रॉब्लम में हमारा center of mass जो था वो पहले से rest पे था इसलिए all time rest पे रहेगा है ना अगर पहले से पहले से moving होता तो move करता है रहता कुल मेरा कि conservation of linear momentum है और system का mass अगर constant है तो उसका center of mass will move with the constant velocity उसके पास कोई acceleration नहीं होगा center of mass का acceleration zero होगा in absence of external forces तो इसमें हम लोगों ने यह कहा था कि जब center of mass move ही नहीं करेगा बेटा तो center of mass का displacement ही zero हो जाएगा और इस पे based हमने के equation पढ़ाई थी total mass into delta x center of mass m1 delta x1 होता है plus m2 delta x2 plus m3 delta x3 इस तरह से पढ़ाई थी center of mass move ना करे तो यह वाला जीरो हो जाएगा अब आप दिखिए इसका मतलब जब यह आदमी एल राइट में जाएगा यह मैं जो होगा यह जब एल राइट में जाएगा यह उतने टाइम में इसको कुछ पीछे आना पड़ेगा सो दैट सेंटर मास रेमेंज अड़ सेंपोजीशन इसमें सेंटर आफ मास होर्जंटली डिस्प्लेस नहीं होगा यानि कि अगर मैं राइट जाएगा तो मोमेंटम चुकी जीरो है बिटा यहां पर यहां पूरा सिस्टम का इनिशल मोमेंटम जीरो है और मोमेंटम ओल्टाइम जीरो होगा होर्जंटल डिरेक्शन में चाहें यह मैं यहां पर डांस क्यों ना करने लगए ठीक है ना तो होर्जंटल डिरेक्शन में मोमेंटम जीरो रहेगा तो अगर यह मैं राइट में जा ले जाएगा मैं को आगे ले जाएगा बडिये फ्रिक्शन इंटर्नल फोर्स होगा बिटा तो वो मोमेंटम के चेंज में कंट्रिब्यूट नहीं करेगा तो कहने का मतलब यह है कि जब मैं हमारा एल मीटर आगे जाएगा तो प्लांक एक्स पीछे जाएगा लेकिन मैं जिसे पांच मीटर मालीजे प्लांक के ऊपर बैठ चला प्लांक पर पांच मीटर चला यहां से आगया उतनी दिर में एक मीटर प्लांक पीछे आगया तो मैं भी तो एक मीटर प्लांक के साथ पीछे आ बगा रहे हैं तो L-X यह man का man L ऐसे गया और X पीछे आ गया plank के चक्कर में तो L-X है displacement of man with respect to ground और plank का तो minus X हो जाएगा यहां से बच्चों हमने value निकाली थी ML upon M plus M ठीक है न तो यह concept था एक man हो या दो हो या तीन हो तो इस पर question आप कर सकते हैं चलिए तो आई एक नए question से शुरू करते हैं एक अच्छा सवाल सेम concept पर सभी बच्चे मुझे answer करेंगे और सभी जिससे एक मिनट के लिए mic on करेंगे answer बताएंगे फिर आप का अनी को आगे बनागे यह एक वैज है जिसका मा स्मॉल है में बच्चो यह सेम concept पर मैं चार पांच question कराऊंगा क्योंकि concept प्राइंप्पॉर्टेंट है है और एक चोटा सा पार्टिकल है और यह स्मूर्थ सर्फेस है कि इसमें आपको यह बताना है कि जब यह इसको मैं छोड़ दूँगा फिसलने के लिए और यह इदर फिसलते हुए आएगा system is released from rest तो जब यह bottom पर पहुँचेगा यह pq तो length pq को l माल लेते हैं find out displacement of wedge when block reaches q जब block q पर पहुचेगा तो उस समय तक wedge हमारे कितना displace हो जाएगा यह बताना है इस केस में भी आप देख रहा हो जब यह नीचे बच्चों फिसल के ऐसे आएगा तो यह wedge पीछे बादेगा इसको system का जो net momentum है अभी तो zero है और यहां पर भी आप देखो तो horizontal direction में कोई external force नीचे बादेगा तो जब ब्लॉक कहीं पर किसी इंटर्मीडिट पॉइंट पर होगा किसी इंटर्मीडिट पॉइंट पर होगा एक नॉर्मल ऐसे लगेगा उसका reaction force ऐसे लगेगा surface के perpendicular तो यह internal force होगा बाकी इसका gravity इसका gravity ग्राउंट से reaction यह सब वर्टिकल फोर्स होंगे तो एक्स तारेक्शन में नेट एक्स्टर्म फोर्स जीरो डीनियर मोमेंटम कंजर्व रहेगा सेम कॉंसेट पर अप्लिकेबल है बताओ जरा कि जब यह जब यह यहां से यहां आ जाएगा यह slip करते करते तब तक यह वेच कितना पीछे हो जाएगी अप्लाइस से ल कॉस्टिटा इस्मालम अपां इस्मालम प्लस कप्टलम सही यह यादत तो बेटा वेरी गुट करते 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 हैं करते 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 हैं करते करते हैं नहीं करते करते क्वट यह ये reckless करते करते हैं करते हैं Sir, ml cos theta upon m plus l m, capital M Capital M L cos theta, यह कह रही है क्या? Nuses small m L cos theta upon small m plus capital M प्सराइ कर दो लँपार झाल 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 करते हैं बिल्कुल बेसिक लॉजिक है यह दिखिए जब यह यहां पर ऐसे आएगा तो यह इसको इधर पीछे की तरफ जाना पड़ेगा मैं बनाता हूं दोनों फोटो अगर कोई पूछे की यह पीछे क्यों जा रहा है तो आप इंडिविज्व अगर केवल वेज को देखोंगे केवल वेज को देखोंगे तो वेज के लिए जो नौ आपको देखोंगे मिलेगा यह तो एक्सटरनल फोर्स होगा और उसका एक एकस कॉंपोनेंट आएगा नौर्मल का एकस कॉंपोनेंट जो इस वेज को पीछे ले जाएगा तो यह तो अब इसी बात है कि वेज पीछे जाएगा विकॉस्ट के पास इनिशा वेल वेलोसिटी एक्स डारेक्शन में मुमेंटम भी कंजर्व है तो वेलॉस्टी जीरो ही रहेगी तो सेंटर ओफ मास एक्स डारेक्शन में तो मूब नहीं करेगा कि अच्छा यह मिस्कंसेप्शन ना पालिएगा कि सेंट जब एक्स्टरनल फोर्स नहीं होता मैंने बहुत बच्चों को कहते देखा है कि एक्स्टरनल फोर्स नहीं है तो सिस्टम का सेंटर ओफ मास और जोंटली मूब भी नहीं करेगा ऐसा बिल्कुल नहीं है है से email कि एक्स्टरन फोर्स की एक्स्टिए कौंस्टेंट होती है बट यह चुक्की पहले से झाइड स्फॉब नेकर रहा है हमेसा ऐसा नहीं होता है कि एक्स्ट्रम स्ट्रम पे और एक्स्टरनल फोर्स ना लग रहे हो तो हैं नए यह कह सकते हो सेंट्र आउप मास की जो वेलोसिटी है वो चेंज नहीं हो रहे होगी इन एपसेंस आफ एक्स्टरनल फोर्स ओके तो मिस्कंसेप्शन ना बठा लीजेगा दुनिया क्यों तो जिए जब ये नीचे आ रहा होगा वेज पीछे जा रहे होगी मैं दुबारा दूसरा टाइग्रम तो ये वेज थोड़ा सा पीछे आ चुकी होगी लाइक दिस ऐसे ये जब ऐसे फिसल के आएगा वेज पीछे आ जाएगी कुछ और ये यहाँ पहुँच जाएगा अब दिखिए ये वाली लेंथ अगर एल है तो ये वाली लेंथ पूरी एयल कॉस थीट ऑफी ये बढ़ा है अगर वेज हमारी एकस पीछे आहिए इदर एकस तो आप देखिए कि ये वेज हमारी एकस मुव करके पीछे आहिए इस प्रेम अगर वेज वहीं की वहीं बनी रहती तो ब्लॉक यहाँ से लेका यहाँ तक और L cos theta move करता और wedge के पीछे आजाने के कारण जो block का L cos theta में से आगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये X कम हो गया है wedge भी तो X इदर आई ना तो ये पूरा gap यहाँ Drowned के frame से खड़े होके दिखिए block इस line के सामने था और block ऐसे आगया लेकिन ये wedge बीछे आगी तो यहां आगया है block तो L cos theta ये है ये पूरी यहां से लेके यहां तक L cos theta उसमें से X minus यानि block का displacement जो है block का ground के respect में X direction में L cos theta minus X है that's it अब क्या basic logic लगा दीजे वही जो पढ़ा था total mass into delta X center of mass M1 delta X1 plus M2 delta X2 ये 0 कर दीजे center of mass rest पर X direction में तो 0 is equal to block का horizontal displacement L cos theta minus X wedge का है minus X तो इस तरह से आप कह सकते हो की जो displacement होगा wedge का वो M L cos theta upon M plus M होगा towards left ठीक है? इस प्रॉब्लम सबको समझा गया? अच्छा एक क्वेशन का आंसर ये दो बच्चो तुम लोग की सब्सक्वेशन हाँ बेटा बोलो Sir इसमें mass M plus M नहीं लेंगे तो इसको उपर रखा हुआ किसका mass बेटा यहाँ पर तो हम इंडिविज्व ब्लॉक्स लिख रहे हैं तेको ये तम जो क्या है फस्ट वाले body का mass उसका displacement तूसरी वाली body का mass उसका displacement अपने आप नीचे M plus हम आ जाया तो अलग बात है बेटा हम तो motion तो individual हो रहा है ना अलग-अलग हो रहा है ना बेटा दोनों का एकदम common motion तो हो नहीं रहा कि उस तरह से कुई ज़रूत प्रसकर मेरे एक सवाल यह है बच्चों की इस question में सेंटर ओफ मास का motion किस प्रकार का हो रहा होगा मतलब straight line motion नहीं हो रहा है कि बिल्कुल motion नहीं हो रहा है कर्व हो रहा है straight line हो रहा, parabola हो रहा है किस locust पे move करेगा, move करेगा भी कि नहीं करेगा नहीं करेगा नहीं करेगा और सोच लो आधा एक मिनिट्ट दस सकेंड तर्स ट्रेड लाइन होना चाहिए क्यों पिटाइस ट्रेड लाइन क्यों सिवेम नहीं मुव करेगा सब मूव नहीं करेगा अब भी तुसको जीरो रख था था अब इसको जिरो रख था अब बिटार्वाइन कोष्रयान अब तुम ध्यान नहीं तुम इस डिरेक्शन निदे और मेरी लाल सана एक मार्म फिटी। सेट्था और हैं इंतरेन वाणले कंडर्शन इनने क्या फिलेट संवला क्या हुाँ स्कूनुद्ध कौए बड्लाक करी भात नीचे यह ना तौस तो सुनो से ड्यान से इंटर ऑफ मास का जो भी रहुंुकП स्वूद्ध निद्ध तो ने is a straight line vertically downward center of mass का motion downward होगा बेटा अगर y direction में center of mass का displacement निकालना हो तो m1 delta y1 plus m2 delta y2 upon m1 plus m2 होगा तो ml sin theta हो जाएगा y direction में दूसरे का 0 है और m plus m इतना नीचे आजाएगा center of mass center of mass का overall motion पूछे तो motion होगा इस case में बिटा पस वो वर्टिकल होगा और जंटल नहीं होगा तो motion तो होगा permanent interest नहीं है यहां पर लेकर y direction में होगा इसका मतलब यह हुआ कि यह जब ऐसे फिसल रहा होगा यह ऐसे जा रहा होगा तो center of mass अपनी location पर जहां पर भी होगा बीच में यहां कहीं होगा तो वो बस ऐसे नीचे आ रहा होगा इस तरह से है न तो center of mass vertically downward आएगा ओके तो दिस वासे good question चलिए तो कहानी को हम आगे बढ़ाते हैं एक wedge है बचो same concept का question है इसमें अधिक time मत लेना बचो और यह इसमें एक hemispherical cavity type है इसका mass capital M है यह smooth surface पर रखकी है और एक चोटी सी ball है ऐसा करते हैं थोड़ी बड़ी ball रखते थे हैं इसकी radius small r है इसकी radius capital R है सिस्टम इज रिलीज्ट from rest यह ball slip करते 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 ऐसे आएगी फिर ऐसे जाएगी यहाँ पर जब यह ball इधर आएगी तो इसको इधर जाना पड़ेगा बिलकुल सिमिलर है मैं बार बार explain क्या करूं पूरे system पे इसमें भी external forces नहीं है तो आपको यह बताना है कि जब यह wedge जब यह ball जो है तुमारी यहाँ पहुँच जाएगी यहाँ पर इस वाली side पहुँच जाएगी तब तक यह हमारी जो wedge होगी जब बॉल ऐसे आएगी ना पिटा तो wedge इधर आजाएगी तो यह wedge कितना displace हो जाएगी यह x calculate करना है solve करें बाई ball कमाईस ही small m लेंगी ना as small m लेलो बिटा m capital R minus 2 R upon capital M plus small m let's see capital 2 R minus capital isma 2 R bracket M रेलो अपन इस्मा पस capital M two times रेलो अबतलो is capital R good to R m upon capital M लेख स्माले हुआ गलत है स्वाधिया देखो बेटा इसमें आपको बॉल का साइज थोड़ा बड़ा है तो बॉल का सारा मास उसके सेंटर मास पर कॉंसेंट्रेटिड मानोगे जब भी आप डिस्प्लेस्मेंट लिखोगे या मास मोमेंट लिखोगे है ना तो इस बॉल का सेंटर ओफ मास आप सोचिए यह लोकेशन थी पहले आपको सिर्फ और जॉन्टल डारिक्शन में देखना है आपको यह डिस्प्लेस्मेंट कंसीडर करना है और जॉन्टल डिस्प्लेस्मेंट तो बिस यह लिया जाएगा ना पॉने नो बजे भी कुछ लोग आ रहे हैं है भगवान क्या करेंगे जी तो अगर हमें इसमें लॉचिक लगाएं टोटल मास इन्तो डिल्टा एक सेंटर एफ मास इस इक्वाल टु एम फ़ोन डिल्टा एक सवन तो सेंटर एफ मास तो मूब नहीं कर रहा हैं ऊख fan stress एकस्टनल फोर्स नहीं में शुरू सारी बात यह बता हैं हम जीरो हो जाएगा और तो जो बॉल है उसका डिस्प्लेस्मेंट देखो आप यह पूरा डाइमेंशन यहां से लेके यहां तक तू आ रहे है और स्मॉल आर इधर चूट गया है स्मॉल आर चूट गया है तो यह तू टाइमस केपिटल आट टू टाम से समॉल आरो जाएगा और वैज का हो जाएगा माइनस एक्स सुरी इसमें माइनस एक्स भी तो गटाना पड़े गए तो वेज के रिलेटिव में है बट ग्राउंड के रिलेटिव में तो यह वेज पीछे एक्स भी आई है तो अगर वेज पीछे आई है अगर वेज पीछ आई है यह तो यह तो यह एक्वाल टू पर देंगे ऐसे आजएगर विटार अगर जाएगा टार इस एख तो यह जो टू शरो कर देंगे तो यह आना है बीया शर यह डेल्ट गज्वाला में समझ में आया है उता है बेटा कभी-कभी देखो ध्यान से देखो बेटा क्या समझने है अदर्स यह सब मतलब इग्जैक्ट नी बोलो फिक्स बोलो ऐसे लिए डिल्टा एक्स क्या है बेटा होरिजॉंटल डिस्पेस्मेंट है न यह सर तो आप यह देखो इनिशल पोजीशन देखो बॉल की फैनल पोजीशन देखो कर दोनों के बीच का गयप नापलोब संफ्रम्हा यहां पहुंच रही है तो सेंट्र कॉया अपे था यह जहां मेरा पॉंटर दिख रहे कि नीग गढ़। कि या सिर दिखुर है तो ये हख़ा है यह पॉइंटर यहां से देखो यह आया थी आया इस रास्ते से पर डिस्प्लेश्मन देखना है ना तो तू केपिटेल आर में टू समॉल आर गटाना पड़ेगा ना विटा लेकिन ये तो वेज के रिलेटिव में चला है बॉल तो यहां थी एक तरह से और ये वेज भी तो एक्स पीछे आई है तो वेज के अंदर ये चला है टू आर मैंने सार और वेज पीछे आगई एक्स तो एक्स गटा देंगे जिसे ल मैंने से कर देते थे तो यह सब्सक्राइब कर देते हैं यह सब्सक्राइब तो अब बच्छो हम इस पर थोड़ा मॉडिफाइड कोश्चन बताएंगे इसको लगा डाला तो लाइव जिंगा लाला है यह मान के चलो अबिटा अवैण सब्सक्राइब करें लिए द्वह रट्व犬 करता पर प्रॉब्लम करता आउप अइस पांडे यह तो कुंश्य पर डिपंड करता हैं कि डूध नहीं कि अध्यरै法tek कं लोग वेच्च का वेज़के तर तुम सब्सस्राइब हमें सर्फ्क्रइगायों जब बॉल इस कोने में पहुंच जाएगी तब बताओ वेज का डिस्प्लेश्मेंट क्या होगा तो जब बॉल इस कोने में पहुंच जाएगी तो तुम्हें यही पता है कि ग्राउंड के रिलेटिव में कितना चलेगी क्या तुम्हें ग्राउंड के रिलेटिव में पहले से नहीं पता था तो वेज के रिलेटिव में दिख रहा था तो वेज के रिलेटिव में लिख करके उसमें एक्स गटा दिया वेटा हमने पंडे कि हम ये थोड़े ना पता है कि आपको मस्की unified दो मोमेंटम कंजरेशन ग्राउन के रिलेटिमें लगारे हमें सारे डिस्प्थेश्मीं ग्राउंड के रिलेटिमें चाहिए लेंगिन जिन पाउंड के रिलेटिव में नहीं पथा हैं वेज के रिलेटिव में दिखाई पढ़ रहा है तो हम उसे िमर्ण करते हैं, तभी तो एक्स गटा देते हैं ये वाला ये इस खेंडियर नव न चलिये फैर एनव अगला question करते हैं यह question इस concept का last question है इसके बाद इस concept को repeat नहीं करेंगे यह 53 degree है विटा यह 37 degree है कर दो दो मेर दोत हदी T Já सके लोड़े सक को दोतर्स है कर दो सबसक्साम कोपी पहां जरह है कर दो सुरूब्य कर दो यह धो खमे करो दो दो प्रश आखजय बेसे में आख़ा फ्राइ अर स्ट जाखा कर। आखब metabolism अरे में इस आ हृझ। अब आपको बताना है कि जब ये दोनों ये ब्लॉक चुकि बड़ा है है भी स्काइमजी सांथिता जादा होगा ये एल मुफ करेगा तो अफकोर्स वेज के रिलेटिव में फाइंड आउट डिस्प्लेस्मेंट ओफ वेज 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 ब्लॉक्स वेज ब्लॉक्स वेज वेज ब्लॉक्स मुष है दिस्प्लॉक्स वेजिए वेज के रेलेटिव में ब्लॉक्स L मूँफ कर जाएंगे तो इसका मतलब ये L नीचे चलाएगा ये L लेफ्ट में चलाएगा और ये L ऐसे उपर चलाएगा उतने टाइम में वेज, उफकोर्स राइट में जाएगी X मूफ करेगी, सब्यागी X बताना है झाल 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 3bytes 7L 3L by 5 let's see 3L by 7 3L by 7 3L by 7 3L by 7 4L by 7 3L by 7 5 3L by 8 3L by 8 3L by 8 3L by 8 15L by 8 let's see तो यह वाला ब्लॉक जो है वो L ऐसे आ रहा है यह एंगल है 53 डिग्री तो इदर की तरफ जो इसका वो displacement का component होगा L cos 53 होगा ground के relative में लेंगे तो यह x में से minus हो जागा इदर वाला ब्लॉक भी L इदर आ रहा है यह एंगल 37 डिग्री है L cos 37 डिग्री होगा यह इदर की तरफ और यह wedge x इदर जा रही है तो x इदर भी जाएगा wedge के उपर है x इदर भी जाएगा और यह उपर वाला ब्लॉक तो सीदे-सीदे L इदर आ रहा है बट वेज इदर जा रही है तो L minus x इदर इन सभी का displacement left direction में होगा logic क्या लगाएंगे total mass into delta x center of mass m1 delta x1 plus m2 delta x2 plus m3 delta x3 plus m4 delta x4 है न center of mass horizontally displaced नहीं हो रहा है तो 0 लिखेंगे सबसे पहले left वाले का mass किता था याद नहीं मुझे 20 kg 10 kg 10 kg का आएगा left direction में आएगा left direction में राइट में लिखना हो तो आप इसको x minus this लिख दीजे कोई दिक्कत नहीं है तो मैं अगर left की तरफ ही आएगा effectively तो मैं इसको negative sign लिख देता हूँ minus ऐसे minus का L cos 53 यह जो displacement है ना इतना यह negative direction इसलिए minus लगा है आपका मन हो तो आप इसे बात वही है आप x में से घटा लिजे मान लिजे थोड़ी दिर के लिए कि x बढ़ा है तो x minus L cos 53 अब यह right direction में होगा तो आप आप इसम minus sign नहीं लगाएगा इसी तरह इस वाले को यह जो उपर वाला था यह भी 10 kg है शायद 5 5 है 5 kg वाले का right direction में x minus L लिखूंगा तो मुझे एक minus बाहर लगाना पड़ेगा ultimately वो हो जाएगा x minus और यह 5 है इसका horizontal है x minus L cos 53 और wedge का भी right direction में wedge तो हमने x माना ही है 20x इसको zero कर दिया हमने 10x यहाँ से 5x यहाँ से 5x यहाँ से 20 20 40 x रहेगा बागे सब को left ले आओ 10 L cos 53 है 3 by 5 plus 5 L अब एक तो 37 होगा ने यह वैला यह सर्व यह 4 by 5 यह दर आएगा 40 L 5, 2, 7, 5, 5, 5 खतम यहाँ से 6, 5, 11, 11 और 4, 15 divide by 40 is equal to x 40 होगा 40 लिखादा दोगे से लगिया 3 L by 8 is the correct answer आ रहा है किसी का? यह सर्व कोई बात ने कोई बात ने आ जाएगा तो यह क्वेस्टन जो है फाइनली इस आर्टिकल का एक अच्छा क्वेस्टन है जिसमें हम सिर्फ अभी डिस्प्लेस्मेंट पर काम कर रहें के वल अनली आगे सर्फ ठीक है वेरी गुड बेटा बेरी गुड पहाँ बढ़ाते हैं सर डेल्टा एक्सवन बता दे जाएं मिता डेल्टा एक्सवन बता दे मिता डेल्टा एकसवन दीकी क्या है? डेल्टा एक्सम्न जो है वो हमने इस ब्लॉक का डिस्प्लेश्मेंट ग्राउंड के रिलेट्यू में लिखा है तो यह ब्लॉक क्या है बिटा कि यह ब्लोग प्लेट्व में लीचे आ रहा है तो L के दो कॉंपोनेंट कर लिए L कॉस्थीटा L साइन थीटा तो घ्राउंड ल तो जातो इसमें यह गटा दो अगर एल कौस फिप्टी त्री मानस एक्स लिखो गए तो तुवड्स लेश्टाइगा मैंने कल्पना कर ली इमाजन कर लिया कि एक्स बड़ा है एक्स माइनस ऐल कौस फिप्टी ट्री डाइट डायेक्शन में आ जाएगा एक्स मानस एल कॉस् अगर आप एक्स माना यह इदर मान लो एक्स मैनस ए लिख रहे हैं तो यह तो राइट में बनेगा ना एक्स मैनस अगर एक्स को बड़ा मानने बले बाद में वो चोटा पतर चले लग बात है जाएंगे तो लिफ्ट में ही लेकिन वह हमने माइनस बिना लगाना पड़े बाहर नहीं तो फिर माइनस लगाना पड़ेगा ना तो जब अन्नोन है तो आपकी से कोई भी एजम्शन ले सकते हो चलिए तो अब बच्चो हम थोड़ा सा कम्प्लीट कोश्चन की तरफ आ रहे हैं धड़कने बैठाल थाम लीजिए चुकि कोश्चन थोड़े से बलकी होने वाले हैं यह वाले और पहला कोश्चन एक ऐसा है जो थोड़ा सा डिफिकल्ट लग सकता है आपको बट एक क्यूकि इन कोश्चन को एकदम सिमीलर तरह का कैलकुलेशन होता है एक जैसा कैलकुलेशन होता है इसलिए बार-बार वही करना पड़ेगा तो पहला सवाल आपको लेंदी भी लग सक डिफिकल्ट है बेट करना तो पड़ेगा है चले तो एक प्राब्लम है मैं कॉंप्लीट प्राब्लम लिखता हूं एक अब यह हम उस इन ही प्रॉब्लम को तो इस डिस्प्लेशमेंट के गेलकुलेशन के लिए सॉल्व कर रहे हैं अब हम सॉल्व करेंगे velocity calculation यह capital M mass है जिसकी value 4 times small m mass के बराबर है यह small m mass है theta की value ले लेते हैं suppose that it is 37 degree g तो g है downward है all surfaces are smooth अचो सारी surface smooth है और इस particle को release किया गया है यह particle नीचे आ रहा है wedge पीछे भाग रही है question यह है find out speed of wedge when block slips down the plane by a distance small l अचाइगा यहाँ कहीं आचाएगा तब इसकी speed क्या होगी यह बता नहीं ठीक है ना यह फिर यह आणा कर लेगा पर ठीक है लिए a मैं इसको पूरा explain करता हूं भोर द्हां सुनियेगा बिल्कुल लेकत करीएगा डरियेगा नहीं चुकि जो calculation है वह पहली बार में तौफ़ा लिंदी लगे फट बहुत ही आसान और चुद्की कर लो लेकिन टाइम लगेगा थोड़ा लिंदी हम सोच रहते हैं पहले यह बता दें फिर तुम अगला अगला वाला अटेम्ट करना तुम अटेम्ट कर लोगे बागी बच्चे क्या करेंगा है तो पिटा कॉशन लिख लिए सभी ने चाले तो सबसे पहले बच्चों यह देखिए कि अभी हमने थोड़ी देद पहले इसी तरह के कॉश्चन कर रहे हैं लगातार और यह बात समझ रहे हैं पहली बात क्या समझ रहे हैं कि इस कॉश्चन में एक्स्टरनल फोर्स एक्स टारेक्शन में जीरो है तो लीनियर मोमेंटम कंजर्व है एक्स टारेक्शन में सेंटर आफ मास की विलोसिटी एक्स टारेक्शन में कॉंस्टेंट रहेगी और कॉंस्टेंट ही नहीं जीरो भी है इसलिए सेंटर आफ मास का एक्स डारेक्शन में कोई डिस्प्लेस्मेंट भी नहीं हो रहा है यही बात है तो बिटा समझ रहे है उतनी दिर से खुल अल्राइट तो सबसे पहले यह पता है बिटा कि यह ब्लॉक जब इसमें फिसल रहा होगा है इट व्ल कम डाउनवर्ड तो वेज के रिए टो में यह दो यह पीछे भाग रही होगी तो यह न शिर्फ ऐसे सलिप कर रहा होगा बल्कि वेज के सासा पीछ भी तो आप ऐसे कह सकते हो कि इसमें दोनों मोशन इंवाल्व है एक तो वेज के रिलेटिव में मोशन प्लेन के डाउनवर्ड इंवाल्व है और वेज के साथ-साथ इधर की तरफ भी आ रहे हैं तो इसका जो नेट मोशन होगा कुछ वह ऐसे इस तरह से हो रहा होगा नीचे इससे हो रहा होगा इजल्टन्ट मेरा पहला प्वाइंट है इस ब्लॉवी rant की वेलांसिटी ग्राउंड के रिलेटिव में हमें पहले से नहीं पता है की डिएक्शन क्या है प्लीस स्टेट्मेंट को ध्यांट से सुने हमें इस चोटे वाले ब्लॉब की विलासिटी दोनों की तर ऐगा बादय मोन नो को एसे रदेटिति है जब हमें क्राउंट के रोने में पता नहीं है वेलेसिती बट हमिघ केके रोतिएज जानते हैं। तो हम यह मान लेंगे कि मैं नई फोटो बनाता हूं यहां पर तो फोटो बना देता हूं एक फोटो यह है जिसमें यह ब्लॉक यहां पर है और यह सब कुछ रेस्ट पर है यह भी और यह भी और एक फोटो वो है जिसमें ब्लॉक फिसल चुका होगा ठीक ठाक ब्लॉक यहां है वेज इधर जा रहा ही इसकी विलॉस्टी इसकी तरफ होगी लेकिन ये उस ऑब्जरवर को दिखाई पड़ेगी जो वेज पर बैठाओ यानि इस वी रेलेटिव इसलिए वी रेलेटिव है वी रेलेटिव है वेलोसिटी ओफ ब्लॉक विद रिस्पेक्ट वेज अब चुकी पहला सवाल है तो मैं सारे कॉंसेप्ट एक्स्पेइन करूंगा प्लीज वन बाइवन बहुत ध्यान से चलते रहें लेंथ आफ चुलमे क्यक्टक्त क으नकि फ्यू रेलेटिव ॅ सोऊंगा शिक का लौजिक की फोर्मूला था पो किसी एक की दूसरे रएका नहीं तो एक की वे वहलोसिटी माइनस भ्रॉसरे लेटिव के यesz्वाला वेक्टर जाके घ्रम ये इधर जा के इसमीं जुड़ जाएगा तो इसको जोड़ देंगे तो वेलोस्टी ओफ वेज विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड यह लॉचिक बिटा हम यहां पर लगा रहे हैं लगातार यह यूज करते आ रहे हैं अभी भी पर अभी थोड़ा सा कॉंसेप्चियल बताना जरूरी है अभी तक तो मैं वैवहारिक तरीके से बता दे रहा था क्योंकि टू डामेंशनल के इस नहीं था यानि कि यह मैं क्यों करने बच्चो क्योंकि हमें सारी कि सारी वेलोसिटी ग्राउंड के फ्रेम में ही चाहिए हमें मोमेंटम कंजर्वेशन ग्राउंड के फ्रेम में लगाना है हमें एनर्जी कंजर्व पर यहां पर जो नेट फॉर्स जीरो है हो और यह जो ग्राउंड के फ्रेम में इसकी विल्स्टी पता नहीं है तो हम कैसे निकालेंगे हमें ये जो विल्स्टी देख रहो ये वाली फोट मेरे पॉइंटर को ध्यान से देखना निम्हां जहां पॉइंटर इंडिकेट करता लॉइन इस ब्लॉग कि विलॉसिटी से रिलेटिव में है थीक है या नी ब्लॉग यह वाली विलेटिव है और यह जो सब्सक्राइटिव पीछे की तरह यह बाई मिंच नोनों जॉड हमें तो जोड दोगे आएगी वह कौने रिलायुथ तो C इसे बास में तो इवार एक तरीके से भी समझोगे की वैज के रेलेटिव में यह विलस्टी एदर की तरफ और यह हैं ग्राउंड के रेलेटिव में तो यह फस्ट वेक्टर यह वाला हो गया वी यार और यह second vector यह वाला होगा, इन दोनों का जो resultant होगा है, मैं थोड़ा सा xy बना देता हूँ यहाँ पर यह angle theta है, यह जो resultant होगा इन दोनों vector का बच्चो that is the velocity, इन दोनों का resultant है, it is the velocity of block with respect to ground इसकी resultant का प्रयोग हमें करना है momentum में, तो resultant निकालने के लिए यह तो मैं law of parallelogram यह उस करूँ, यह मैं इसके दो component कर लेता हूँ, vr cos theta और vr sin theta सबसे पहले तो मैं, block की velocity, ground के relative में हमको मिल गई है, x direction में मिल गई है, x direction में, अकर मैं right direction में मान लो, हलागे एक बूव्मेंट तो और vr cos theta minus v यह बेटा चेक है, यह x component है और यह y component है किसकी block की velocity ground के relative में, ठीक है, इतना सब लिखना नहीं पड़ेगा exam में, don't worry जो अब next problem करेंगे तो आप देखोगे कितनी कम line हो में करेंगे अभी मैं चाहता हूँ, एक concept सारह explain कर दूँ मैं अच्छे से तो यह तो हो गया कि block, फिर से सुने, block की velocity हमने बेटा pointer ध्यान से देखें block की velocity हमने क्यों मानी wedge के relative में, because हमें ground के relative में, जो इन दोनों vector का resultant आएगा जो भी इधर बनेगा या उधर बनेगा हमें नहीं पता था कि इसकी velocity ground के relative में किधर है नहीं तो हमें दो component मानने पड़ेंगे x और x और y और फिर number of equations बहुत बढ़ ज़िए कि relative में मानना हमारी मजबूरी थी because wedge में ऐसे फिसलता चला रहा था तो हमें direction पता थी लेकिन हम wedge के relative में रख नहीं सकते थे क्योंकि हमें momentum conserve कर दा है ground के relative में उसमें जब wedge वाला वेक्टर ये वाला वेक्टर जब जोडेंगे तब जो resultant बनेगा ये जो वेक्टर बनेगा ये ग्राउंड के relative में velocity आ गई है ओके नौ वी आरेडी तो solve this problem ये रेडी तो apply the problems यूज हो रहे हैं आपर पहला concept x direction में external force ना होने के कारण linear momentum conservation है x direction में दूसरा non conservative force ना होने के कारण mechanical energy conservation लगाएंगे तो दो concept यूज हो रहे हैं एक conservation of mechanical energy मैं already आपको बता चुका हूँ बच्चो पूरी physics के पूरी mechanics के question तीम चार principle पर ही solve होते हैं conservation of energy and work energy थे और हम conservation of momentum impulse and conservation of angular momentum तो रोटेशन में हम angular momentum और impulse वगेरा पढ़ लेंगे चलिए तो लेट ऐस डिसकस में आपको बता देगा है MEC कहां पर लगाया है अभी बता देंगे mechanical energy conservation तो तब लगाएंगे ना जबकि system में कोई frictional forces ना हो कोई external agents ना हो जो बाहर से mechanical work कर रहे हैं तो यहां पर तुम देखो केवल इस छोटे वाले block का जो mg होगा ना यही केवल वर्क लगा रहा है अभी इसका mg केवल वर्क करेगा नहीं केवल gravitational force वर्क करेगा जब केवल conservative force वर्क करते हैं तब mechanical energy रहती है conservative force के अलाब़ा गर कोई non conservative या बारी एजेंट आ जाए तो वह mechanical energy में चेंज कर देते हैं तो फ्रिक्शनल forces mechanical energy का loss करते हैं एजेंट loss और गेंड दोनों में कुछ भी कर सकते हैं यह सर चलिए तो नहीं पता मुझे आंसर में लेके नहीं वेटता है बटाए तो प्रिक्शन तो मैं अपने तरफ से ले लेता है डिरूट टूजी एम भाई फोर आ रहा है लेट सीट मैच करा लिजेगा प्रिक्शन से में बना देता हूं चलिए तो initial momentum initial momentum is equal to final momentum initial momentum zero है system का final momentum देखे क्या है वेज आ रहा है पीछे की तरफ तो माइनस 4mv यह वेज का momentum राइट डारेक्शन में देखे एक्स कंपोनेंट क्या है वेलॉस्टी का यह है वी आर कॉस थीटा माइनस वी बिटा टूज राइट थीटा है 37 माइनस वी तो यहां से वी की वैलू आ रही है एम वी आर कॉस 37 है 4 बाइ 5 डिवाइट बाइ 5 M आएगा यह अफ्टर सिंप्लिफिकेशन 4 वी आर बाइ 25 दिस एक्वेशन नमबर वन तो वी आर वी इस एक्वल टू 4 V रिलेटिव अपॉन 25 यह फर्स्ट रिलेशन आ गया है अब फाइनल पोटेंशल नर्जी में देखो जड़ा जब यह ब्लॉक सिलिप करके नीचे आएगा यहां से एल डेस्टेंस नीचे आ रहे है ना इन्होंने कहां एल मूफ कर जाएगा यह एल दिया गया है तो यह लेंद साइन थीटा हो जाएगी हाइट उसकी और वेज की पोटेंशल नर्जी में चेंज नहीं आएगा वेज का मोशन होरा है और जोंटल मोशन में सेंटर मास के पाल लिया था कुछ यह तो कैट्री जाना है वैसे लिए और काइनेटिक एनर्जी में फोर एम वीस पर अब दीके यहीं पर खेल हो जाएगा आपका जब आप ब्लॉक की काइनेटिक इनर्जी लिखोगे तो ब्लॉक की स्पीड इस वेक्टर का रिजल्टेंट लिखोगे एस वेक्टर का रिजल्टेंट लिखोगे बच्चों तो यह वेक्टर का X Component यह Y Component resultant होता रूड़ी स्कौर पर एक स्कौर पस लिख कर तो यह वेक्टर यहां बस यहीं पर गंदगी में गंदा मैसूस होता है हमको सबी बच्चों को क्योंकि तोड़ा सा लिखने में स्कुछ नहीं पहले आप मैगनिटूट पहले निकाल लो में इसलिए कह रहें इसका जो मैगनिटूट आएगा वंडर रूड इसका स्कुछ वो तो स्पीड हो जाएगी एकस आई कैप लस वाई जे कैप का मैगनिटूट रंडर रूड एक स्कुर पस वाई स्कुर ठीक है यह बस एक्वेशन आपने एनर्जी कंजरेशन किया अगर बना ली कानेटिक एनर रेलेटेव 25 वी बटे 4 वी रेलेटेव यह रख दोगे सिंप्लिफाई हो जाएगा तो एम जी एल साइन थीटा है साइन थीटा है 3 बाई 5 यह है 2 एम वी स्कुर प्लस एम बाई 2 ब्रैकेट अंडरूट हट जाएगा ब्रैकेट से वी आर कॉस थीटा माइनस वी लग लेते वी आर कॉस थीटा माइनस वी तो वी आर है 15 और यह कॉस थीटा है 4 बाई 5 माइनस वी का स्कुर और वी आर है 25 वी बाई 4 3 बाई 5 का स्कुर थीटा है 5 से 5 या जाएगा 5 by 5 v minus v 4 v square right तो ये है 2 m v square plus m by 2 ये 5 बचेगा minus 16 v square जाएगा 4 v ka whole square ये जाएगा 5 v by 5 v by कितना हैगा 15 to 25 v square by 4 by 16 हो जाएगा तो इसको simplify कर लेते हैं 3 m g l by 5 बसी calculation है आगे energy conservation equation बनाते ही खतम होगा है सवाल अंडरूट में होगा ना उपर आदा अंडरूट तो हट गया है ना दो स्कार है ना देखो बार आज़र तो 3 g l by 5 ये m हटाई दे रहे है तो 2 v square 1 by 2 16 into 16 कितना हो था 256 plus 225 256 plus 225 किता होगा तो ये आ रहा है वी स्कार आ गया common और जोड़ दो अभी है 481 है ना तीस अगर जोड़ेंगे तो हाँ 481 30 481 में 64 और जोड़ दो तो 545 ये तो 545 वी स्कार डिवाइड बाइड थर्टी तो बस वी आ गया तुमारा 3 से डिवाइड हो रहा है क्या है ये नहीं हो रहा है नहीं सार तो 32 into the 96 GL डिवाइड बाइड बाइड फाइव इन्टू 545 इस इस दा आंसर ये काल्कुलेशन थोड़ा बलकि इसलिए लग रहा है चुकि डेटा मैंने अपने घर से बना दिया है बुक के डेटा के कॉर्डिंग के कैल्कुलेशन सिंप्लिफाइड हो में प्रॉब्लम तुम्हारी यहां खतम हो गई यहां से सवाल खतम हो गया सब्सक्राइड बीमारी खतम नहीं होगी बताओ च्या दिक्कत इसमें क्या समझ नहीं आए इसमें कोई ऐसी बात होगी जो तुम्हें नहीं समझा रही है बार बार वह अभी मैं बता दूंगा तो इस नहीं में कोई तुम्हारी नहीं आए और बाद किनेशल़ इनर्जीइश्य।imiz आरlaus । इसक्वार कि इसली रेस्ट पे दोनों तो जीरो प्लस जीरो हो गया पोटेंशल अर्जी हमें नीशल क्या है जो उतियों माल लेते हैं कि नीशल होगी कुछ मुझे क्या करना नहीं जाना है इनीशल कितनी थी ठीक है अब आता है फाइनल पोटेंशल नर्जी कैसी लिखी जाए तो यह देखा जाता है मैंने एक छोटी सी बात बताईए कोई ब्लॉक अगर एच हाइट नीचे आ रहा है तो जो भी उसकी इनीशल पोटेंशल नर्जी हो यहां लिखना है यूटू तो यहां लिखना है यूटू अगर ऊपर जा रहा है तो यूटू पलस aquesta के शोगी कि एमजी एच जो होता है यह चेंज ऑफ पोटेंशील नर्जी होता है तो यह दिखाग जो छोटा वाला ब्लॉक था यह ऐल्प difficult स्टेंस नीचे आया तो हाइट क्या हो गई एल साइन थीटा तो यू इनीशल यह पस बल्की क्वेशन होने की वज़े से आप दर गए इसको डिकोड किया करो टुकडो में तोड़ा करो तो यू इनीशल माइनस एल साइन थीटा इतनी पोटेंशल नर्जी गट जाएगी पहले जो थी उसमें से इतनी कम हो जाएगी तो यह बाद वाली पोटेंशल नर्जी होगी वेज की इनर्जी चेंज नहीं हो रही चुकि वेज में पोटेंशल नर्जी में कोई चेंज नहीं हो रहा चुकि वेज का जो center of mass होगा वो तो सीधा चलेगा ऐसे उसकी height में कोई change ही नहीं होगा तो उसका लिखा नहीं मैंने यह है wedge की half mv square wedge क्या mass wedge की speed यह half mv square यह block का mass है block की speed है इसमें कौन सा time difficult है बताओ दोई चीज़े important है यह बस potential energy में दिक्कत होती है बच्चों को तो वह ध्यान रखो अगर body अपनी initial position से नीचे आई है तो u final will be u initial minus mgh और अगर वो अपनी initial position से उपर गई है तो u final will be u initial plus mgh u initial जो है उसको u initial रहने दो बस u final पर focus करो है ना अब इसमें अगर परशानी हो रही है तो यह किसी vector का magnitude लिखाए यह पर इस vector का magnitude उठागे रख दिया वेक्टर का magnitude क्या होता है अगर कोई vector लिखा हो ऐसे a i cap plus b j cap तो obviously वी की value under root a square plus b square होगी बिटा है ना तो यह a है देखो यह b है और बात में हमें half mv square में square करना था तो पूरे under root का पूरे का square लगा हुआ है देखो अब बताओ किस line में कि दिक्कत है आपको किस step में दिक्कत अब हमेशा के लिए खतम हुई कि नहीं हुई यह गड़बड न करना यह गड़बड न किया करो इसको पहचाना करो की पैचाना करो इसको उपर से लबड़ गबड़ देखो के तो हमेशा दिक्कत रहेगी कोशिस यह करो कि जो डाउट आपके मन में आया है उसको समझ लो ताकि वो दुबारा गड़बड़ना हो और सवालों में चलिए तो इसमें फिर बता लेगी आवाज नहीं हारी आपके नहीं सुन पा रहा हूं है अब बलॉट की स्पीड कैसे निकाली है कि बलॉट के रिलेटिव में वेज के रिलेटिव में बलॉट कैसे जा रहा है आप और वे जैसे जा रही है तो इन दोनों का जो एक्टर रिजल्टेंट है वो निकाला है वेक्टर रिजल्टेंट में हमने क्या किया है इस वेक्टर के दो कॉम्पोनेंट किये है वी- आर कॉस थीटा यह VR sin theta घिक है न तो इन दुनों का जो vector addition होगा वो इस direction में आ गया VR cos theta minus V और यह आ गया VR sin theta फिर इन दुनों का जो resultant आएगा फाइनली यह आएगा ब्लॉक्ती speed ground relative में जो की under root इसका square plus इसका square होगा वही तो मैं बता रहा हूँ उतनी देर से कि अब यह पता है यह ना आने का मतलब है कि आपने या तो इस नहीं करी है अभी प्रेशर में आके रिकॉर्डिंग नहीं हो रही तो आप लोग जबर जस्ती कर रहे हो वागी सोते रहे हो अब तक या फिर आप पुराना पूरा खाच के पड़ा हुआ तो इस पर तत्काल अगर ऐसी गलतिया हो रहे ही तो तत्काल काम करो अपने बेसिक पर पुराना चेप्रस को अच्छे से रिवाइस करो उन पर प्रक्टिस करो यह सब चीजें एक बार के नहीं यह चीजें बार बार गलत होगी पूरी फिरिक्स में आती है मेरी बातों को यह चीज मुझे इंप्रूव करनी है यहां मैं आकर मुझे तिक्कत होती है इस कॉंसेट में आकर मैं फसरा हूं बार बार तो मैं आज इस कॉंसेट को जड़ से खतम कर लूँगा समझ लोगे पूंदे को लगने हल्वा लगने लगने लगेगा चलिए बच्छो तो एक प्रॉब्लम बच्छो करते हैं हम लोग आंसर तो मुझे नहीं पता आंसर का कैलकुलेशन क्यों भरोसा आंसर क्यों देखर अपना करना ना है क्या पता कैलकुलेशन ही गलत हो बीच में देखलो फिर भी 5 इंटू 545 है नीचे उसको सिंप्लिफाइ नहीं किया हम लोगों ने किया तो मिलके यह वैसे चलिए अब हम लोग एक क्यों करते हैं बिलकुल कॉमन क्यों है सिमिलर क्यों है एकडम कॉपीड क्यों है यह एक हेमिस्फेरिकल सॉलिड स्फियर है इसमें आप इसका मास दस किलोग्राम है और इसकी रेडियस आर वन मीटर है वन केजी का ब्लॉक है है ना तो अगर वन केजी का ब्लॉक है तो आपको यह बताना यहां से सिस्टम को रेश्ट से रिलीस किया गया है जब यह किसी पर्टिकुलर एंगल थीटा पर पहुचेगा तो फाइंड आउट स्पीड और फेमिस्वियर यह स्मूथ सर्फिस पर रखा है ऐसा करो आप इसको स्मॉल एम कैपिटल एम लेलू कि डेटा थोड़ा सा इंकंसिस्टेंट हो सकता है आप सर्फिर का मास कैपिटल एम है इसका स्मॉल एम है और यह जब इसमें स्लिप करना स्टार्ट करेगा और यब यह थीटा एंगल पर आएगा ठीक है फाइंड आट स्पीड और फेमिस्वियर विन बॉल रीचेज अट एंगुलर पोजीशन थीटा तो रेडियस कैपिटल आ रहा है रेडियस कैपिटल आ रहा है ले लो कैपिटल आ ले लो बार्ट कैपिटल आ ले लो कैपिटल आ रहा है रखवाँ आट किपटल आ रहा है झाल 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 झाल